आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए फ़र्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव बहुविकल्पीय होने वाली हैं, उन सभी छात्रों के लिए वीडियो हेल्पफुल है और महत्वपूर्ण है। तो कंप्लीट वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बीए प्रथम वर्ष है यानी कि पहला साल और सेमेस्टर आपका द्वितीय है यानी कि सेकेंड सेमेस्टर सब्जेक्ट ठीक है, भूगोल है। अब हम आते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी प्रजाति विश्व की सबसे शुद्ध प्रजाति मानी जाती है? तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो सही होगा उसे आपको टिक करना होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है, निग्रो। तो ध्यान रखेंगे विश्व की सबसे शुद्ध प्रजाति जो मानी जाती है वो निग्रो मानी जाती है, जो कि ये मनुष्य यानी कि हम लोगों की ही ये प्रजाति है, ठीक है, मनुष्य की ही प्रजाति है ये, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निम्न में से किस प्रजाति के बाल ऊन जैसे होते हैं? किस प्रजाति के बाल ऊन जैसे होते हैं? तो सही जवाब इसका होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है, निग्रोइड, ठीक है, निग्रोइड प्रजाति के जो बाल वाल है वो ऊन जैसे होते हैं। अगला है कि मानव प्रजाति के सर्वप्रथम वर्गीकरण का श्रेय निम्न में से कौन से विद्वान का जाता है? तो जिनको जाता है उनका नाम है लीनायस, सही जवाब का होगा। अगला है कि ल्यूकोडर्मी शब्द का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? तो ल्यूकोडर्मी शब्द का प्रयोग जो किया जाता है वो किया जाता है श्वेत यानी कि सफ़ेद त्वचा या गौर वर्ण के लिए, सही जवाब का नंबर होगा। अगला है कि ग्रिफिथ टेलर महोदय ने मानव प्रजातियों को कितने वर्गों में रखा है या फिर कितने वर्गों में डिवाइड किया है? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर गा, सात में डिवाइड किया है। अगला क्वेश्चन है कि मंगोलायड प्रजाति की सबसे प्रमुख विशेषता कौन सी है जो उसे अन्य प्रजातियों से अलग करती है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब होगा मुड़ी हुई तिरछी आंखें, सही जवाब का होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्रजातियों के वर्गीकरण का आधार कौन सा है? तो प्रजातियां जो होती हैं उनके वर्गीकरण का जो आधार है वो शारीरिक लक्षण है, ठीक है, उनके बॉडी फिजिकल जो होता है उसके एक्टिविटी पे लक्षण पे जानकारी होती है कि वो कौन से प्रजाति का है, फिर कौन से वर्गीकरण में वो रखा गया है। अगला अगला प्रश्न है कि मानव प्रजातियों में विभिन्नता उत्पन्न करने वाला कारक कौन है? तो मानव प्रजातियों में अलग मतलब विभिन्नता, कुछ अंतर उत्पन्न करने वाला जो कारक है उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब होगा उपयुक्त में से सभी, क्योंकि अंता ग्रंथि स्राव, ठीक है, स्राव भी है, जलवायु परिवर्तन भी है, जैविक परिवर्तन भी, इसलिए सही जवाब घ नंबर होगा उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि ए सी हैडन ने मानव प्रजातियों का वर्गीकरण निम्न में से किस आधार पर किया है? जो ए सी हैडन प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने मानव प्रजातियों का जो वर्गीकरण किया है वो किया है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अगर आपको मालूम है इसका उत्तर तो सही जवाब जरूर बताएंगे। उन्होंने इसका जो वर्गीकरण किया है वो बालों की विशेषता के अनुसार किया है, बालों की, ठीक है, बालों की विशेषता के अनुसार किया है, ठीक है, अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मत है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर मनुष्य की त्वचा का रंग कैसा हो जाता है? तो ध्यान रखेंगे काले से श्वेत यानी काले से सफ़ेद हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि ग्रिफिथ टेलर द्वारा प्रस्तुत मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का आधार कौन है? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर घ, बालों की बनावट एवं खोपड़ी, ठीक है, सूचकांक, ये जो है ये ग्रिफिथ टेलर ने प्रस्तुत किया है मानव प्रजातियों के वर्गीकरण जो है इसी के आधार पर प्रस्तुत किया है, इसलिए सही जवाब घ ही होगा, लास्ट वाला ऑप्शन। अगला है कि निम्न में से जो प्रजातियां या फिर जो भी प्रजाति काकेसोपडस वर्ग में नहीं सम्मिलित हैं वह कौन है? तो ध्यान रखेंगे वो है मेलेनेशियन, ये है जो काकेसोपड्स वर्ग में सम्मिलित नहीं है, बाकी सभी हैं। अगला है कि भारत की प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत करने वाले विद्वान में कौन एक नाम गलत है? ठीक है, तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर गा नंबर ग्रिफिथ टेलर, यही एक नाम गलत है, बाकी सब सही है। अगला है कि हट्टन ने, हट्टन जो कि प्रमुख विद्वान है, इन्होंने भारतीय प्रजातियों के वर्गीकरण में अंडमान निकोबार द्वीप में निम्न में से कौन सी प्रजाति बताई है? तो उन्होंने जिस प्रजाति का नाम लिया उसका नाम है निग्रीटो, ठीक है, का नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि वी एस गुहा द्वारा भारतीय प्रजातियों के वर्गीकरण में उत्तर प्रदेश, पंजाब, कश्मीर और राजस्थान में कौन सी प्रजाति को माना जाता है या फिर माना है? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय यही माना है। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत के तेलुगु और तमिल ब्राह्मणों को वी एस गुहा ने किस प्र, ठीक है, प्रगति का बताया है? तो उन्होंने बताया है कि वो प्राचीन भूमध्य सागरीय प्रगति के हैं, सही जवाब का होगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा व्यवसाय मानव के प्राथमिक व्यवसाय की श्रेणी में नहीं आता है? तो प्राथमिक व्यवसाय की श्रेणी में जो नहीं आता वो है परिवहन, ठीक है, परिवहन, और सब आते हैं, यही है जो प्रथम श्रेणी में नहीं आता है। अगला है कि मानव व्यवसायों में या फिर मानव के जो व्यवसाय बिजनेस होते हैं, जो धंधे होते हैं, उनमें से कौन देश कृषि प्रधान देश नहीं है? तो कौन सा देश जो कृषि प्रधान देश नहीं है, बाकी है जर्मनी जो है कृषि प्रधान देश नहीं है, ध्यान रखेंगे। अगर यहीं पर आपको कृषि प्रधान, ठीक है, कृषि प्रधान देश की बात करते हैं तो आपको भारत सेलेक्ट करना, लेकिन यहाँ पर नहीं लगा इसलिए जर्मनी हो जाएगा। अगला है कि अनुक्रम अधिष्ठान का तात्पर्य क्या है? तो अनुक्रम अधिष्ठान का जो मतलब है, तात्पर्य है, वो मानव व्यवसाय में बदलाव से है, यानी कि उसका जो बिजनेस जो भी कर रहा है अपना धंधा पानी, उसमें कोई चेंजेस करता है तो वो अनुक्रम अधिष्ठान, अधिष्ठान के अंतर्गत आता है। अगला है कि प्लिस्टोसीन युग में, ध्यान रखेंगे, प्लिस्टोसीन युग में मानव व्यवसाय की कौन सी अवस्था थी? ठीक है, तो उस अवस्था का नाम है आखेट का नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मानव ने कृषि करना सीख लिया था किस युग से? तो मानव ने कृषि करना सीख लिया था, ध्यान रखेंगे, नौ प्रास्तर काल से ही, सही जवाब लास्ट वाला होगा घा नंबर। अगला है कि नगरीय बस्तियों की वृद्धि हुई, तो नगरीय जो बस्तियाँ हैं इनकी जो वृद्धि है ये निर्माण अवस्था में हुई, इसलिए सही जवाब गा होगा। अगला कि विश्व का सबसे प्राचीन उद्गम निम्न में से कौन है? तो विश्व का सबसे जो प्राचीन उद्गम है उसका नाम है शिकार करना, ग नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों में भोजन संग्रहण का संचय मुख्यतः प्राप्त होता है कहाँ से? तो सही जवाब इसका होगा, सही जवाब पशुओं से होता है। अगला है कि विश्व में सबसे चतुर शिकारी निम्न में से किसे माना जाता है? तो विश्व में सबसे चतुर शिकारी जो माना जाता है वो, ठीक है, एस्किमो को माना जाता है, ग नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि औद्योगिक दृष्टि से निम्न में से कौन से वन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब होगा कोणधानी वन सबसे महत्वपूर्ण है। अगला है कि निम्न में से किस कटबंध में मछली पकड़ने का कार्य सर्वाधिक होता है? यह महत्वपूर्ण प्रश्न नोट कर लीजिए। तो शीतोष्ण, ठीक है, कहाँ पर होता है? शीतोष्ण में सबसे ज़्यादा मछली पकड़ने का कार्य होता है, सही जवाब इसका हो जाएगा खा नंबर। अगला कि निर्माण उद्योग में निम्न में से किस प्रकार का व्यवसाय है? ये भी महत्वपूर्ण है। निर्माण उद्योग जो है वो द्वितीयक वर्ग का या फिर द्वितीयक टाइप का व्यवसाय है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निम्न में से या फिर निम्न में कौन सा भूदृश्य सांस्कृतिक भूदृश्य है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सांस, निम्न में से कौन सा भूदृश्य सांस्कृतिक भूदृश्य, ठीक है, भूदृश्य है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर नगर, ठीक है, जिसको आप लोग शहर सिटी बोलते हैं। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि नगला या पल्ली निम्न में से कौन सी दृश्य भूमि में शामिल है? तो सही जवाब इसका होगा, ध्यान रखेंगे, सांस्कृतिक, ठीक है, दृश्य भूमि में शामिल है, सही जवाब का होगा। अगला कि विश्व में प्र-, प्रमुख सांस्कृतिक प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो विश्व में प्रमुख सांस्कृतिक प्रदेशों की जो संख्या वो छः है।
खा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि यूरोप से पश्चिमी सभ्यता का प्रसार मुख्यतः जिन क्षेत्रों में हुआ है वे कौन हैं? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, मध्य एवं निम्न अन, ठीक है, अंशान अक्षांशों से हुआ है, अक्षांशों से हुआ है। सही जवाब घा होगा। अगला है कि संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की संस्कृत को क्या नाम दिया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस प्रश्न के आने की पूरी उम्मीद है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब होगा, ठीक है, एंग्लो अमेरिकन संस्कृत, गा नंबर सही जवाब। अगला कि जापान एवं कोरिया की संस्कृत पर निम्न में से किस देश की संस्कृत का प्रभाव अधिक है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका होगा चाइना, चीन, ठीक है, यानी कि ग नंबर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस आदिम जात का संबंध जो है भूमध्य रेखीय प्रदेश से नहीं है? जो भूमध्य रेखीय प्रदेश है इनसे नहीं है, तो वो है खिरगीज। सही जवाब का नंबर होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कांगो बेसिन में रहने वाले पिग्मी आदिम जाति के बारे में निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? ठीक है, तो 36 का जो सही जवाब होगा ध्यान रखेंगे वो होगा उपर्युक्त में से दोनों कथन गलत है, यानी कि ये नाट्य कथ के होते हैं, ठीक है, ये भी गलत है, ये, ये ना पशु पालते और ना कृषि करते, ये भी गलत है, ठीक है, इसलिए सही जवाब होगा घ नंबर। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि इजीकुल, इजीकुल नामक मीठे पानी की झील का संबंध निम्न में से किस आदिम जात से है? तो उस आदिम जात का नाम ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है, खीरज गीज, ठीक है, खीरज गीज आदिम जाति बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। अगला है कि बुशमैन निम्न में से किस मरुस्थल में रहते हैं? तो बुशमैन जो है ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो कालाहारी में रहते हैं। सही जवाब का नंबर होगा। अगला है कि खिरगीज द्वारा बनाए पशुओं की खालों के अस्थायी मकान या तंबू क्या कहलाते हैं? यानी कि कोई परमानेंट तो होता नहीं जो तंबू बनाते हैं फिर अपना छपड़ा देकर रहते हैं जो भी इंसान, तो खिरगीज द्वारा बनाए गए पशुओं की खालों के अस्थायी जो मकान हैं या तंबू हैं वो क्या कहलाते हैं? तो ध्यान रखेंगे वो कहलाते हैं चुर्त या युर्त। सही जवाब खा होगा। अगला है कि एक एस्किमो के लोगों द्वारा, ठीक है, एक एस्किमो लोगों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली नाव क्या कहलाती है? तो उसको कहा जाता है कमाक। सही जवाब गा होगा। अगला है कि ध्यान से सुनेंगे, एस्किमो, ठीक है, एस्किमो लोगों का प्रमुख व्यवसाय कौन था? तो ठीक है, ध्यान रखेंगे जो एस्किमो के जो लोग थे उनका जो प्रमुख व्यवसाय, जो धंधा था वो था, आप लोगों को बता भी चुका हूँ मैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रमुख व्यवसाय आखेट था, ठीक है, आखेट। तो ध्यान रखेंगे आखेट जो है वो ध्यान से सुन लीजिएगा, मनुष्यों का, आदमियों का, मनुष्य जो होते हैं उनका एक ऐसा व्यवसाय है जिसमें अपना जीवन यापन करने के लिए पशु पक्षियों का शिकार करते हैं और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, ठीक है, अपनी आवश्यकताओं की आपूर्ति करते हैं, ठीक है, वही होता है आखेट, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि ठीक है, एस्किमो द्वारा निर्मित बर्फ के घर क्या कहलाते हैं? तो सही जवाब इसका होगा, ध्यान रखेंगे, इग्लू कहलाते हैं, उनको इग्लू बोला जाता है, ध्यान रखेंगे, इग्लू लास्ट वाला सही उत्तर होगा, घा नंबर। अगला कि बुशमैन लोगों का प्रमुख व्यवसाय क्या था? तो बुशमैन जो लोग थे उनका जो प्रमुख व्यवसाय था वो था शिकार करना, ठीक है, पशुओं का, पक्षियों का। अगला है कि इनमें से कौन भूमध्य रेखीय वनों के कांगो बेसिन में रहते हैं? तो सही जवाब इसका होगा पिग्मी रहते हैं, पिग्मी, खा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि पिग्मी लोग निम्न में से किस प्रजाति से संबंधित हैं? तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे 45 का सही जवाब हो जाएगा निग्रीटो, ठीक है, निग्रीटो से संबंधित हैं। अगला है कि पिग्मी लोगों द्वारा अपनी झोपड़ियाँ बनाई जाती हैं किस भाग पर? तो पिग्मी लोगों द्वारा अपनी झोपड़ियाँ जो बनाई जाती हैं वो बनाई जाती हैं वृक्षों पर। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। अगला कि मध्य एशिया में रहने वाले प्रमुख आदिम जाति इनमें से कौन सी है? तो उस प्रमुख आदिम जात का नाम है खिरगीज। सही जवाब गा होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि खिरगीज लोगों का प्रमुख व्यवसाय है, ठीक है, क्या खिरगीज लोग जो थे उनका प्रमुख व्यवसाय कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो सही जवाब अगर आपको मालूम तो बेशक कमेंट सेक्शन में बताएं, और अपना एक्सपीरियंस मतलब आपका नॉलेज बढ़ता है जब बताते हैं आप लोग, ठीक है। तो उनका था पशुचारण प्रमुख व्यवसाय था। अगला है कि गोंड महत्वपूर्ण जनजाति है कहाँ की? तो गोंड, गोंड जो है वो प्रमुख प्रजाति है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ राज्यों की। सही जवाब इसका का होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि डॉक्टर गुहा के अनुसार गोंड जनजाति का संबंध निम्न में से किस प्रजाति से रहा है? ठीक है, तो वो रहा है प्रोटो ऑस्ट्रे, ठीक है, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड से। सही जवाब गा होगा। अगला है कि गोंड जनजाति के गांवों में झोपड़ियों के समूह को क्या कहा जाता है? तो गोंड जनजाति के गांवों की झोपड़ियों के समूह जो होते हैं, ठीक है, उनको कहा जाता है टोला, ठीक है, क्या कहा जाता है? टोला, मोहल्ला जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, टोला। अगला है कि गोंड जनजाति के लोगों का व्यवसाय क्या था? तो गोंड जनजाति के लोगों का जो व्यवसाय था वो कृषि करना भी था, शिकार करना भी था और वनोपज एकत्र करना भी था, इसलिए सही जवाब होगा उपयुक्त में से सभी।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि थारू जनजाति का आवास स्थल कहाँ है? जो थारू जनजाति थे वो कहाँ रहते थे? ठीक है, तो उनका जो आवास स्थल है वो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश है। सही जवाब खा नंबर होगा। अगला कि थारू जनजाति का प्रमुख बिजनेस व्यवसाय क्या था? तो इनका जो थारू जनजाति के जो लोग थे इनका प्रमुख व्यवसाय जो था वो कृषि यानी खेती बाड़ी करना था। का नंबर सही जवाब होगा। अगला है क्वेश्चन है कि गद्दी जनजाति के लोग किस राज्य में निवास करते थे? तो गद्दी जनजाति के जो लोग थे वो हिमाचल प्रदेश में निवास करते थे, ध्यान रखेंगे। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि ट्रांस हार्मेंस, ठीक है, ट्रांस हार्मेंस की प्रक्रिया निम्न में से किस जनजाति से संबंधित है? तो ये जो है वो गद्दी जनजाति से संबंधित है। सही जवाब इसका घा नंबर होगा। अगला है कि संथाल लोगों का निवासय क्षेत्र जिन राज्यों में है वो कौन सा राज्य है? तो सही जवाब होगा वो लोग झारखंड में भी रहते हैं, रह सकते हैं, और उड़ीसा में, पश्चिमी बंगाल में, इसलिए सही जवाब उपरोक्त में से सभी होगा। ठीक है, संथाल लोगों का निवास क्षेत्र जो है इन सभी राज्यों में है। ठीक है, उड़ीसा, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, इन ऑप्शनों में से। तो आज की इस वीडियो में हम आपको 57 क्वेश्चन बताएं। ठीक है, ये सारे के सारे मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि यही आएंगे, लेकिन 4 से 5 क्वेश्चन जो और आपकी परीक्षा में इसमें से देखने को मिलेंगे। बाकी ये पूरी पूरी 100 क्वेश्चन की जो, अ, पीडीएफ है इसको मैंने तैयार कर ली है, जो कि आपको मिल जाएगी विथ आंसर सहित। अगर आपको चाहिए तो Telegram व्हाट्सएप पे ज्वाइन होकर, व्हाट्सएप पे ज्वाइन होने के बाद ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए। उसके बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA second semester geography MCQ की पीडीएफ चाहिए। ठीक है, तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे। ठीक है, तो आप लोग उसमें से पढ़ाई कर लीजिएगा। ओके, और यदि आपके पास अन्य कोई समस्या कुछ पूछना चाह रहे हैं तो बेशक पूछ सकते हैं। इसमें 57 ही है और वो जो पीडीएफ मिलेगी वो आपको, आपको 100 क्वेश्चन के करीब मिल जाएंगे। हो सकता है 80 रहे, 90 रहे, ऐसे ही क्वेश्चन रहेंगे और आपके एग्जाम में थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी। बाकी आपका एग्जाम है उसके लिए ऑल द बेस्ट, और कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। और आपका अपना इस चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे और सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइएगा। किसी भी प्रकार की माइनस मार्किंग नहीं है, इस बात को ध्यान रखते हुए आप पेपर दीजिएगा बेझिझक। ठीक है, और आपको अन्य कौन से सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए वो भी कमेंट में बता दीजिएगा ताकि हम आपको वो वीडियो बना के आप तक पहुंचा सकें। बाकी ये आपका अपना ही चैनल है, फिर से बोलूँगा सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर पॉसिबल होगा तो आप लोग क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा ताकि हम अन्य भी स्टूडेंट की हेल्प कर पाएँ। ठीक है, जय हिंद।